प्रेंड्स वेल्कम तो मैं चैनल देखें फ्रेंड्स इस चैनल पे जो मैंने ये लेडिज फैंशी हाफ जाके बनानी शुरू क्यों ही है इसका ये पार्ट नंबर साथ है छे पार्ट में इसके पहले ही अपलोड कर चुकी हूं ये पार्ट नंबर हमारा साथ है इस पार्ट में हम आपको फरंट के लेफ्ट और राइट पार्ट में जो उपर हमने ये छोटी बुनाई वाला ये बैक पार ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगे तो देखे फ्रेंट्स पहले आप बैक पार्ट पर ध्यान दीजिएगा बैक पार्ट में मैंने ये दस डिजाइन बनाई हुए है एक डिजाइन हमारा आठ सलायों में कम्पलिट होता है और मैंने ये दस डिजाइन बबल्स वाले बनाई है ये दस डिजाइन बनाने के बाद यहां पर जब मैंने डिजाइन बनाया तो बारा के मल्टिपल फंदे लेके और तीन फंदे पलस किये थे जब डिजाइन डाला था तो ऊपर जाके हमने यहां पर कमर की सेप दी तब हमने यहां पर बैक पार्ट में दस फंदे कम किये थे 5-6 पंदे बनाए फिर एक फंदा कम किया जो यह लास्ट डिजाइन था इसके साथ सलाई बनाने के बाद जो आठमी सलाई आई उस आठमी सलाई में बैक साइड से हमने इसमें दस फंदे कम किये है और फिर डिजाइन को अडडेस्ट किया है तो अब है हमारे यह फरंटके पारट य पारट इस में बहलेसी में यह बना लिए है है और ये पच्टि बना ली मि Chat आधनल को एक हमारे यह सॉाइन यहां पे इश में हमख भी पांच फंदम करेंगे और पांच दूसरे पागने कावजु कूं करेंगे तो देखे पांच पनदम कैसे कम करेंगे एक फंदा तो हम यहां पे कम करेंगे जो ग्यारा फंदे बोर्डर के हैं इसके साथ में जो दो फंदे हैं हमारे यह बोर्डर से अलग ग्यारा फंदों से अलग बारवा फंदा और तेरवा इनका दो काई करेंगे फिर ये एक डिजाइन है जो हमारा ये एक डिजाइन है पट्टी के साथ साथ में ये हमारा लाश्ट तक बनता जाएगा तो इस डिजाइन में एक फंदा यहां पे घटाने के बाद जो ये बीच का फंदा है इस से आगे ये तीन का एक है यहां तक बनाने के बाद जो इतने फंदे हैं बीच के यह तीन डिजाइन है इनके अंदर हमने चार फंदे कम करने हैं तो देखें इन चार फंदों को कैसे कम करेंगे और एक फंदा यहां पर कम करेंगे तो पाच फंदे इस पार्ट में कम करेंगे, पाँच हम दूसरे पार्ट में कम करेंगे तो इससे पहले मैं आपको इसमें मैंने आठवा डिजाइन कम्पलिट नहीं किया है इसकी मैंने चार सलाई रखी है, अगर बाइचांस आपकी इस पट्टी में जोल नजर आए आपको तो जैसे जाली का डिजाइन है और पट्टी बनती जाएगी तो अगर इसमें जोल नजर आए तो इसमें सोर्ट रो आप डाल लीजिए, मैंने इसके अंदर दो डिजाइन डालने के बाद दो सोर्ट रो यहां पर डाल ली, दो डिजाइन बनाने के बाद फिर डाल ली, दो बनाने के बाद फिर डाल ली तो 3 बार मैंने इसके अंदर ऐसे डाल दी, 3-4 बार, अब यहाँ पे मैंने इस डिजाइन को इसलिए ही अनकंप्लीट रखा है, कि आपको यहाँ पे एक बार सोर्ट रोज बुनके बता देती हूं, कि यह सोर्ट रोज कैसे बनाई जाती है, तो जैसे इस डिजाइन में हम बन आते जाएंगे तो यहां तक मैं इसको बना लेती हो जैसे में डिजाइन बुनती हुई आई हो तो देखे फ्रेंट्स यह रोज मैंने कम्प्लिट कर लिए है तो हमने इसको सोरट रोज बुनना है तो यह जो 11 फंदे यह बूटर पट्टी के बटन पट्टी के इसका जो 11 फं सोरट रोज का कि यही होता है इसमें 2 फंदन की कम लेंगे और इसंे हम 2 फंद जादाए यहीं से ही टरंग पट्टी मेंरेगे जब भी आप कार्डीगन जाखिट बनाएं और आपको जोल नजर आए पटी में तो आप इन फंदों को छोड़ दीजिएगा इन ही फंदों को दो बार बुन लिजिएगा तो यहीं से हिटरन करेंगे और इस रोकोपूरी को उल्टा बना लेंगे ऐसे इसको उल्टा उल्टा बुन लेके इस सलाई को भी पूरा उल्टा बनाएंगे और फिर से इसको बनाते हुए आएंगे और फिर वापिस आएंगे तो इसके अंदर यहां पर सोर्ट रोज तीन चार सोर्ट रोज डल जाएंगी और इनको डालते हुए फिर यहां आएंगे तब इन फंदों को बनाएंगे तो तब तक मैं इसको बना लेती है तो देखें फ्रेंट्स जो यह डिजाइन डला है इसकी पांचवी और छटी सलाई को मैंने सोर्ट रोज बना है अब यह हमारी सात्मी सलाई थी सात्मी सलाई में यह डिजाइन बबल डलते आए तो अभी स्रों को यहां से पूरा बना लेंगे तो इसमें 2 सेक दो सोर्ट रोज मैंने डाल दी है अब यहां से जो आगे कि 11 फंद हैं बोडर के इनको भी साथ में बुन लेंगे इनको ऐसे 11 फंदों को बुनेंगे तो यह डिजाइन की हमारी साथ में सलाई है फिर बैक साइड में जाएंगे आठ में तो फंदों को हम घटाएंगे जब भी आपको पट्टी में जोल नजर आए तो एक डिजाइन दो डिजाइन डालने के बाद दो सोर्ट रोज आप डाल दीजिए तो पट्टी के अंदर बहुत ही फिनिशिंग के साथ पट्टी हमारी बटन पट्टी बन के आएगी जोल नजर नहीं आएगा जोल अगर पट्टी में नहीं पड़ता तो आप उसको ऐसे ही बुणते जाइएगा तो ये Сलाई मैंने 7 मी सलाई बुम ली है तो देखे Switzerland 7 सलाई इसकी आखरी डिजाइन के complete हो चुकि है 8 मी में हमने फंदे गटाने है ऐसे ही मैंने इसकी complete क्यों है 8 मी सलाई में फंदे गटाने है तो अब आप एक बार धैं दिजिएगा जो हमने नीचे से ये border में फंदे डाले थे ये हमारे 63 फंदे थे यानि 63 फंदे थे जब ओपर के design का हिसाब लगाया तो एक फंदा ज्यादा था तो एक फंदा हमने जब इस design को start किया तो जो border का design 12 सलाईों में complete होता है बारवी सलाई जो आई back side से उसमें हमने एक फंदे को कम कर दिया तो हमारे यहाँ पर 82 फंदे रहे गए तो 82 फंदों में हमारे design बन के आ गया 12 फंदों में design 11 फंदों की बटन पट्टी बन के आई और 51 फंदों में design बन के आया चार design है 12 के multiple फंदे लेके और 4 फंदे पलस किये थे जब हमारा यह design बन के आया है तो 12 चोक 48 और 3 पलस किये तो 51 और 11 फंदे थे बटन पट्टी के तो हमारे यह 62 फंदे बन गए यहाँ पे 63 फंदे थे एक फंदा हमने 12 लाई में कम कर दिया तो अब आगे जैसे चोटी बुनाई का design मैंने उपर डाला हुआ है back side में वही design हम इसके आगे set करेंगे इसके front के दोनों पार्ट में उपर चोटी बुनाई वारे design को कैसे adjust करेंगे यह मैं आपको बताऊँगी और इसमें फंदे कैसे घटाएंगे तो जो यह आठवी सलाई है हमारे इस आठवी सलाई में हमने फंदो को कम करना है तो देखें कैसे करेंगे एक फंदा यहाँ पे कम कर देंगे और एक design हमारा last तक चलता जाएगा इन तेन design के अंदर हमने 4 फंदे कम करने है तो अब आजए यह back side में यहाँ से बनाएंगे तो यह इस लाई हमारी पूरी उल्टी बनती जाएगे तो यहाँ पर हम 5 शे 6 फंदे बना लेंगे और फिर दो का एक कर देंगे तो 3, 4, 5 और 6 अब फिर यहाँ से दो का एक करेंगे तो एक फंदा कम हुआ फिर से 5, 6 फंदे बनाएंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच फिर से एक फंदा कम करेंगे तो दो फंदे कम हुए फिर से 5, 6, 7 फंदे ऐसे बना के फिर से एक फंदा कम करेंगे तो तीन, चार, पाच और छे छे फंदे बनाने के बाद फिर से यहाँ पर एक फंदा कम करेंगे तो दो का एक करेंगे तो यह हमारे तीन फंदे कम हो गई एक फंदा हम और कम करेंगे तो एक फंदा यहाँ पर कम कर देंगे तेन डिजाइन के अंदर हमने चार फंदे कम करने है अब यहाँ पर एक फंदा और कम करेंगे तो यह दो का एक किया फिर यहाँ पर इन फंदों को बुनते जाएंगे क्योंकि यह डिजाइन हमारा लास्ट तक बनता जाएगा जो लास्ट के दो फंदे हैं यहाँ से सीधी तरब से जो फंदा हम बोर्डर के 11 फंदों के साथ में 12 और 13 फंदा है इनका दो का एक करेंगे तो यहाँ से इनको बना लेंगे तो पांच फंदे हमारे एक पारट में कम हो जाएंगे तो अब देखिए ये 11 फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं एक फंदा और बुलेंगे अब यहाँ से देखिए आप सीधी तरब से ये 11 फंदे बटन पट्टी के हमारे और ये 2 फंदे साथ साथ में बनते आएं जो सीधे इनका दो का एक कर देगे तो यहाँ पर अब हमारे पांच फंदे कम हो चुके हैं टोटल अब आगे के डिजाइन को हम ऐसे ही बनाते जाएंगे जैसे हमने बटन पट्टी बनाई है उसको बटन पट्टी के हिसाब से बनाएंगे धागा अपनी तरफ इस फंदे को फिर कुल्टा धागा पीछे फिर से इस फंदे को ऐसे ही बनाएंगे इसमें मैंने सोरट रोज दो-दो डिजाइन के बाद डाल दी है आप भी इसको ध्यान में रखते हुए बनाने जीएगा वह पट्टी के अंदर जोल नजर नहीं आएगा तो ये हमारी जो रोंग साइड से आठमी सलाई थी डिजाइन की उसमें हमने फंदो को कम कर लिया तो देखे फ्रेंडिस यहां से अब हमारे चार फंदे पाच फंदे कम हो चुगे है चार फंदे यहां तक कम किये हमने एक फंदा यहां पे कम किया है दोखा एक यहाँ पर किया है अब आगे जो छोटी बुनाई वाला डिजाइन उपर डालेंगे वही डिजाइन को हम अडजेस्ट करेंगे इसके अंदर और ऐसे ही हम इसमें फंदे घटा लेंगे यह जो तीन डिजाइन है इनके अंदर हम यहाँ पर चार फंदे कम करेंगे यहां से यहां तक चार फंदे एक फंदा हम यहाँ पर कम करेंगे तो इसके अंदर भी हम ऐसे ही फंदे कम कर लेंगे तो देखी फ्रेंट्स अब हम जब उपर डिजाइन छोटी बुनाई वाला सेट करेंगे तो ये एक डिजैन हमारा पट्टी के 7-7 लाश्ट दक बनता जाएगा और इस तीन पारट के उपर तीन दिजैन के उपर हम छोटी गुनाईवाला डिजैन सेट करेंगे तो देखें इसको कैसे करेंगे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये बोडरिक पट्टे के फंदे ऐसे ही बनाएंगे धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर से एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा तो देखें ये 11 फंदे हमारे बटन पट्टी के बन गई है अब जो ये 11 फंदा है दो काई किया था इसको हम वैसे ही बनाएंगे तो इसको हम ओपर से न बुनते हुए नीचे वाले होल्ट से यहां से फंदे को बनाएंगे ऐसे अब यहां से हमने इस एक डिजाइन को बनाते हुए जाना है तो देखें इसको कैसे सेट करेंगे ये एक फंदा हमने बुन लिया अब धागे को एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे जाले डालेंगे इस फंदे को लेंगे और इसको ऐसे पलट लेंगे फिर ऐसे दो का एक करेंगे तो यह बटन पट्टी के 11 फंदे बन चुके हैं अब यह 12 फंदा सीधा तो इसको निचे वाले होल से यहां से सीधा बनाएंगे ऐसे धागया को अपनी तरफ करेंगे और यह फंदा लेंगे इसको ऐसे पल्टेंगे जो यह एक डिजाइन है यह हमारा लाश्ट तक बनता जाएगा तो ऐसे बैक साइड से जाले डालते हुए दो का एक करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, और आठ, आठ फंदे बनाने के बाद फिर यहां पर हम दो का एक करेंगे ऐसे दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहां पर यह फंदा सीधा बना देंगे ऐसे तो यह एक डिजाइन के फंदे हमारे अटजैस्ट हो चुगे हैं अब आगे धागा आगे करेंगे अब जो फंदे बाकी के बचे हैं इनमें हम स्लाइट बनाएंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर से एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा धागा पीछे फिर एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ ऐसे ही बनाएंगे पूरी रोको क्योंकि ये एक सलाई सीधी तरफ से एक उल्टी तरफ से जैसे बोर्डर बनाते हैं एक उल्ट एक सीधे का ऐसे बनेगी और चोटी बनाई वाला डिजाइन हमारा तीसरी सलाई में बनना शुरू होगा दागा आगे लाश्ट का फनदा फिर उल्टा तो ये एक स्लाई हमारी complete होई, अब आजाए इसकी wrong side में, अब यहां से फिर ऐसे ही बनाएंगे, जो फंदा यहां से उल्टा हो यहां से सीधा बन जाएगा, तो लास्ट फंदा यहां से उल्टा था, तो यहां से इसको सीधा बनाएंगे, दो सलाई ऐसे बनेंगे हमारी एक उल्टे एक सीधे की, जब तीसरी सलाई सीधी तरफ से आएगी, तो फिर डिजाइन बनना शुरू हो जाएगा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपने तरफ फिर से एक फंदा उल्टा तो इसको ऐसे ही बनाते विए यहां तक हम बना लेंगे जो यह डिजाइन के फंदे अडजेस्ट के यहां तक बनाएंगे तो दिखें फ्रेंट्स यहां तक मैंने इस रो को कम्प्लीट कर लिया है एक उल्टा एक सी देखा यहां से डिजाइन शुरू होता है यह फंदे हम बैक साइड से उल्टे बनाएंगे तो यहां से इनको उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ज्यार, बारे, और तेर, यह तेर फंदे डिजाइन के उल्टे बना लिए अब जो यह बटन पट्टी है बटन पट्टे के फंदे बटन पट्टे की तरह ही बनाएंगे तो यह ग्यारा फंदे हम ऐसे बना लेंगे एक उल्टा एक सीधा उल्टे को नोर्मल बनाएंगे और सीधे फंदे को बैक लूप से बनाएंगे तो इसको ऐसे पिछे की साइड से बनाएंगे दागा पिछे करेंगे फिर से ऐसे ही बनाएंगे तो ये बटन पट्टी के फंदे मैंने पून लिया आज जाई है इसकी राइट साइड में तो देखिए यहां से इसे बटन पट्टी के फंदों को ऐसे ही बनाएंगे आगे डिजाइन के फंदों को बनाएंगे तो इनको मैं बटन पट्टी के फंदे बना लेते हैं तो देखिए यह बटन पट्टी के फंदे मैंने 11 फंदे बून लिये अब धागा पिछे करेंगे अब यह सीधा फंदा इसको सीधा बनाएंगे जाले वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को लेंगे ऐसे पलट लेंगे फिर से दो का एक करेंगे ऐसे जो फंदा जाले से बढ़ा है वो दो का एक करके फंदा गट गया है फिर से बनाएंगे दो का एक किया एक दो तेन चार पांच और छे छे फंदे बुनने के बाद फिर से ऐसे ही दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे जानी का फंदा सीधा बनाएंगे और ये सीधे फंदे को भी सीधा ही बनाएंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे अब देखें यहां से डिजाइन के छोटी बुनाई वाला डिजाइन स्टार्ट हो जाएगा तो जो उल्टा फंदा है इसको नोर्मल उल्टा ही बुनेंगे धागा पिछे करेंगे अब जो यह सीधा फंदा है इस फंदे को नीचे वाले होल से बनाएंगे सलाई के उपर फंदा है यहां से नहीं बनाएंगे इसके नीचे वाले होल से ऐसे फंदे को बुनेंगे धागा अपनी तरफ उल्टा फंदा नोर्मल बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर से इस फंदे को सलाई पे नहीं बनाएंगे इसके नीचे वाले होल से सीधा फंदा बोल लेंगे धागा अपनी तरफ उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पिछे करेंगे अब सीधा फंदा है इसको नीचे वाले होल से बनाएंगे धागा अपनी तरफ फिर से एक फंदा उल्टा यहां से हमारा छोटी बुनाई वाला डिजाइन बनना शुरू हो गया है इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ फिर फंदा नोर्मल है उल्टे को उल्टा बनाएंगे और सीधे फंदे को नीचे वाले उल्ट से बनाएंगे तो यहां तक आप इसको ऐसे ही बुन लेजिएगा दागा अपनी तरह फ्लाष्ट का फंदा फिर से उल्टा तो ये हमारे तीसरी स्लाई बनके complete हुई अब आजाए इसकी wrong side में फोर्थ रो में तो यहां से अब पूरी रो हमारी उल्टी बनती जाएगे सभी फंदे उल्टे बनते जाएगे और जो बटन पट्टी के फंदे हैं उनको बटन पट्टी की तरह ही बनाएगे तो यहां से इस रो को ऐसे उल्टे फंदे को भी उल्टा ही बनाएगे और सीधे फंदे को भी उल्टा ही बनाएगे तो पूरी छोटी बुनाई वाले डिजाइन में और आगे जो एक डिजाइन है उसके सभी फंदे आप उल्टे उल्टे बुन लीजिए तो इसको यहां तक उल्टा बनाएंगे फिर बटन पट्टी के फंदे बुन लेंगे तो देखें फ्रैंड यह सलाई हमारी कंपलेट होई अब आ जाईए इसकी राइट साइड में सीधी तरफ तो अब यह हमारा फरंट का राइट पारट है इसमें मैंने आपको इस डिजाइन को अडिजेस्ट करना बता दिया है और छोटी बुनाई वाला डिजाइन भी हमारा अडिजेस्ट हो चुका है फंदे भी कम हो गई है तो अब आप इसको आगे ऐसे ही बुनते जाईएगा बटन पट्टे के फंदे बटन पट्टे की तरह बनाईएगा और एक डिजाइन को साथ साथ बनाते जाएंगे यहां से आगे हम छोटी बुनाई वाला डिजाइन यह हमारा स्टार्ट हो चुका है तो जो हमारा यह यहां पे यह चोटी बुनाई वाला यह डिजाइन बनता गया है निसे आरम होल के गठाई तक इसके यहां आदा इंच कम बनाएंगे इस पार्ट को इस बुनाई वाले डिजाइन स्टार्ट होने से इस डिजाइन से आदा इं टेक कम करेंगे तों यह तीन दिजाइन च्यार फंद इस इसकि उंच साइड हो 인दिखा दो इसकि अमें उसमें हमने राइट पार्ट में हम यहाँ से बटन-पित बनाते वह आएएग थे और तब हमने डेजाइन डाला था, इस में हम यहां से डेजाइन डालते जाएंगे, फिर बटन पट्डी बनाएंगे, तो ये डेजाइन है जो इसकी 8 मिस लाई है बैक साइड से, कि अअँ अधिये प्रॉभलय में हम इसे ही बनाएंगे बटन पंद्रे आप बून लीजें winning यह घूंत यह छोम पर ऑइन 스फ यह धूंत पना बुटन पंद्रे को सीधे तो दो सानी 的 यहां से इनका दो का एक करेंगे ऐसे फिर एक फंदा बुन लिया दो का एक दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, और तेरे ये तेरा फंदों में हमारा ये एक डिजैन यहां पर बन जाएगा और फिर आगे फंदे फिर गटाने, एक फंदा यहां पर कम हो गया, चार फंदे हमने इन फंदों में गटाने है तो छे, साथ फंदे आप बुन लिजिएगा, जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और यहां पर फिर से दो का एक करेंगे, तो दो फंदे कम हो गए, फिर से यहां पर छे, साथ फंदे बनाएंगे अब यहां पर फिर से दो का एक करेंगे, तो हमारे तीन फंदे कम हो गए, फिर से बनाएंगे अब फिर दो का एक करेंगे, तो हमारे चार फंदे कम हो गए, फिर से पांच, छे फंदे बनाएंगे तो अब यहां पर फिर से दो का एक करेंगे, अब यह फंदे लाष्ट के ऐसे ही बनाएंगे तो टोटल हमारे पांच फंदे एक पार्ट में कम हो गए, और पांच इस लेफ्ट पार्ट में कम हो गए दस फंदे ही हमने बैक पार्ट में घटाए थे और दस फंदे ही हमारे फरंट में कम हो गए तो अब आजएए इसके राइट साइड में सीधी तरफ, तो अब देखी फंदे कम हो चुके हैं, अब डिजाइन को कैसे अडजेस्ट करेंगे यह बटन पट्टी के फंदे हैं 11, और 13 फंदे हमारे इस डिजाइन के लिए रहेंगे और जो बाकी के फंदे हैं, उनमें हम एक उल्टा एक सीधा बूनते जाएंगे तो देखिए, एक उल्टा धागा पीछे एक सीधा छोटी बुनाई वाला डिजाइन डालने से पहले दो सलाई हम ऐसे ही बनाएंगे एक उल्टे की और एक सलाई सीधे फंदे की एक फंदा उल्टा और एक सीधा फंदा बुनते हुए दो सलाई हम ऐसे ही बनाएंगे तो ये एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ऐसा ही बनते हुए हम यहां तक बुल लेंगे बटन पर 30 अलग 13 फंदों तक यहां तक हम ये एक उल्टा एक सीधा बना लेंगे अब यहां तक मैंने फंदे बुल लेंगे एक उल्टा एक सीधा अब धागे को पिछे करेंगे अब इस डिजाइन के लिए हमारे यहां पर 13 फंदे हैं और में पहचान इसकी यह है जो ये तीन का एक फंदा हुआ है यहां तक हम बुल लेंगे अब धागे को पिछे करेंगे और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बनाएंगे ऐसे धागे को अपनी तरफ करेंगे अब इसको लेंगे ऐसे पल्टेंगे और दो का एक करेंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, और आठ, आठ फंदे हमने बुन लिये, आठ फंदे बुन गए, फिर दो का एक करेंगे तो ये हमारे 9 फंदे बन गए, धागा अपनी तरफ करेंगे और ये फंदा सीधा बना देंगे अब जो आगे के फंदे हैं 11 फंदे ये बटन पट्टी की तरह ही बना लेंगे एक उल्टा सीधे फंदे को बैक लूप से बनाएंगे तो इनको बुन लिजिए फिर बैक साइड में आएगे तो देखें आगए रोंग साइड में ये 11 फंदे मैंने बटन पट्टी के बुन लिए अब जो ये एक डिजाइन ड़नेगा यहाँ पट्टी के साथ इसके तेरा फंदे हम उल्टे बुनेंगे तो एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे और तेरा तेरा फंदे बुनने के बाद आगे हमारा यहाँ पर ये उल्टा फंदा है तो इसको धागा पीछे करेंगे ये फंदा यहाँ से सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर एक फंदा सीधा तो छोटी गुनाई का डिजाइन डालने से पहले ये दो सलाई जो डलती है उनको बना लेंगे ये हमारी second row है wrong side से एक फंदा उल्टा उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे और सीधे फंदे को normal सीधा बना लेंगे तो इस सलाई को मैं complete कर लेती हूँ फिर आएंगे हम सीधी साइब लास्ट का फंदा सीधा तो ये हमारी row बन के complete हुई अब आ जाए इसकी right side में तीसरी सलाई में तो अब यहां से यहां तक हमारा ये छोटी बनाई का design चलेगा और ये यहां पर हमारा एक design ये बनता जाएगा बटन पट्टी के फंदे बनते जाएगा तो यहां से चोटी बनाई वाला design बनाना शुरू करेंगे तो उल्टे फंदे को नॉर्मल उल्टा ही बुनेंगे धागा पिछे करेंगे अब जो ये सीधा फंदा है इसको यहाँ सलाई से नहीं बनाएंगे जो इसके नीचे ये होल नजर आएगा यहाँ से इस सीधे फंदे को बना लेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे उल्टे फंदे को नोर्मल उल्टा ही बनाएंगे दागा पिछे करेंगे अब जो ये सीधा फंदा है इसको सलाई के उपर से न बुंगते हुए नीचे वाले होल से यहां से बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे फिर से यह सीधा फंदा है इसको नीचे वाले होल से यहां से बना लेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएगे धागा पिछे करेंगे फिर से सीधे फंदे को नीचे वाले होल से बनाएगे इसको ऐसे ही यहां तक बुन लेंगे यहां तक यह अलग से नजर आएगा आपको यहां पर फिर हमारा डिजाइन बना शुरू हो जाएगा तो दिखे यहां तक मैंने ये छोटी गुनाई वाला डिजाइन डाल लिया है अब धागे को पीछे करेंगे अब यहां से हमारा ये जाली वाला डिजाइन बनना शुरू होगा तो ये फंदा सीधा बनाएंगे अब ये जाली वाला फंदा है इस फंदे को भी सीधा बनाएंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे जाली डालेंगे इस फंदे को लेंगे ऐसे पल्टेंगे और यहाँ पर दो का एक करेंगे बैक लोब से जाली डालेंगे और दो का एक बना लेंगे फिर ये फंदें सीधे बनाते जाएंगे अब ये फंदें हैं फिर से दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे ये जाली का फंदा सीधा बनाएंगे और ये फंदा फिर सीधा बनाएंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे अब जो बटन पट्टी के फंदे हैं उनको बटन पट्टी की तरह ही बना लेंगे उल्टे को उल्टा और सीधे को सीधा बनाएंगे उल्टे को नॉर्मल बनाएंगे और सीधे फंदे को बैक लूप से बना लेंगे अगर आपको पट्टी में जोल नजर आए तो बीच में दो दो सोर्ट रोज आप 10-12 सलाई के बाद डालते चली जईए मैंने इसके अंदर 3-4 बार सोर्ट रोज बुन ली है ये डिजाइन ऐसा है इसके अंदर जोल पढ़ जाता है पट्टी के अंदर जाली पैटरन है आजाएंगी और जोल होगा । नजर नहीं आएनगा। दोनों का लिवल हमारा शेम हो जाएगゃ तो देखे अब यहां से बतन पट्टी के फंदे रह carbon je और जो तेरा पंते बंते बनाते जाएंगे सी जुत फंद स्पत्री सिद्वीं ambos और फिर से ही बनाते जाएंगे तो दिएधी दोनों डिजाइन इन में आपको इसमें डिजाइन अड्जेस्ट करना बता दिया है लेफ्ट पार्ट में भी और राइट पार्ट में भी और जो पत्ती में जोल पड़ जाता है उसके लिए भी सोर्ट रोज भी मैंने आपको बना के दिखा दी है अब आप इससे उपर ये छोटी बुनाए वाला जो डिजाइन बनाएंगे जो ये मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है इसकी लेंध है साड़े चैंज अब आप इसमें बनाएए चैंज ये यहाँ से लेके डिजाइन से उपर है मेजर कीजिए आप चैंज के करीब इसको बना लेजिए दोनों पारट बनाने के बाद फिर आठ में पारट में हम इसका जो ये एक डिजाइन है ये डिजाइन भी अर्जेस्ट होता जाएगा और इसकी उपर से डिजाइन को सेट कैसे करेंगे वो हम आपको बताएंगे तो देखे फ्रेंट्स आज इस वीडियो में आपको अगर डिजाइन पसंद आया हो बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको हमारा ये डिजाइन कैसा लगा थेंक्यू